हेलो बच्चों, ये जेई 2010 का क्वेश्चन है। Real gas behaves like an ideal gas if its, अब ऑप्शन दिया हुआ है pressure and temperature both are high, pressure and temperature both are low, pressure is high temperature is low, pressure is low temperature is high. बच्चों यहाँ पे जो ऑप्शन करेक्ट है वो है ऑप्शन नंबर डी। <clears throat> देखिए इसमें एक्चुअली में होता क्या है कि वंडरवॉल इक्वेशन अगर आप देखेंगे ना, तो यहाँ पर वंडरवॉल इक्वेशन में A upon V square into V minus N B is equal to N R T होता है, ठीक है। और ideal gas इक्वेशन क्या होता है, P V is equal to N R T, ठीक है। तो अब इसमें होता क्या है कि अगर हम प्रेशर लो रखेंगे, अगर आप लो प्रेशर लेंगे तो प्रेशर लो लेने से वॉल्यूम हाई हो जाता है, है ना, वॉल्यूम हाई हो जाता है, ठीक है। तो अगर वॉल्यूम हाई हो जाएगा तो वॉल्यूम हाई होने से मतलब बहुत हाई हो जाता है वॉल्यूम, है ना। तो वॉल्यूम हाई होने से क्या हो जाएगा कि ये जो चीज़ें हैं ना, ये, ये नेग्लिजिबल हो जाएगा, है ना। यहाँ से ये चीज़ नेग्लिजिबल हो जाएगा क्योंकि हम लोग यहाँ पे कॉमन कर लेते हैं। देखिए P plus A upon V square, इसमें हम लोग V को कॉमन कर लें तो ये one minus N B upon V हो जाएगा। तो अगर आप देखें, अगर वॉल्यूम बहुत हाई होगा तो ये नेग्लिजिबल, ये नेग्लिजिबल, तो सिर्फ क्या बचेगा P, और इधर से क्या बचेगा V। तो P V equal to N R T, ठीक है। एक तो कंडीशन ये हो गया, ठीक, कि लो प्रेशर होना चाहिए। दूसरा हाई टेम्परेचर, टेम्परेचर हाई होने से क्या हो जाएगा कि जो टेम्परेचर आप अगर हाई करेंगे ना तो इंटरमोलिकुलर फोर्स यहाँ पर कम हो जाएगा, क्योंकि टेम्परेचर अगर आप हाई करेंगे तो जो काइनेटिक एनर्जी है मॉलिक्यूल्स के बीच का वो बढ़ जाएगा, और अगर काइनेटिक एनर्जी काफ़ी इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है, तो पोटेंशियल एनर्जी लो हो जाएगा, जिसकी वजह से इंटरमोलिकुलर फोर्स यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इंटरमोलिकुलर फोर्स ज़ीरो हो जाएगा तो वापस से वही इक्वेशन हम लोग P V equal to N R T मिल जाएगा। तो इस चीज़ को आप याद रखिए बच्चों कि यहाँ पर pressure low and high temperature mandatory है इसका कंडीशन।